YouTube पर मिल रही अपार सफलताओं के बाद आज इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को सेकंड रूल डायरेक्ट Indirect से संबंधित समझाया जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं पिछली वीडियो की तरह ही आप लोग इस वीडियो को भी अच्छे से पसंद करोगे और अपने दोस्तों के साथ इस लिंक को, इस वीडियो की लिंक को शेयर ज़रूर करोगे। और मैं उम्मीद करता हूं जो भी डाउट्स आप लोगों के होंगे आप लोग कमेंट के माध्यम से, व्हाट्सएप से जुड़ने का प्रयास जरूर करोगे। और मैं ये भी उम्मीद करता हूं कि चैनल अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लोगे। चलिए समझते हैं डायरेक्ट Indirect के सेकंड रूल को, किस प्रकार से आप लोग इस रूल की सहायता से डायरेक्ट Indirect को कैसे चेंज करोगे। आज इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा, इसलिए पिछली वीडियो को भी जरूर देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं सेकंड रूल की डायरेक्ट से Indirect बनाने की इस विधि को, इस नियम को। Let's start. Hello student, आज हम लोग बात करने वाले हैं डायरेक्ट Indirect के रूल नंबर टू की। जी हाँ, पार्ट वन में आप लोगों ने रूल वन के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी इकट्ठा की थी और एक एक्सरसाइज भी आप लोगों को दी गई थी, आप लोगों को एक्सरसाइज समझ में भी आई होगी, उम्मीद करता हूँ मैं। आज हम लोग बात करेंगे रूल नंबर टू की, जिसमें पार्ट टू के बारे में आज बताया गया है डायरेक्ट Indirect में किस प्रकार से रूल टू का परिवर्तन किया जाता है। जी हाँ, फर्स्ट रूल मैं रिमेंबर करा देता हूँ आप लोगों को कि रिपोर्टिंग वर्ब अगर प्रेजेंट में हो या फ्यूचर में हो तो रिपोर्टेड स्पीच में कोई भी परिवर्तन देखने के लिए नहीं मिलता। जी हाँ, कोई परिवर्तन आपको नहीं करना है, सिर्फ रिपोर्टिंग वर्ब में सेज टू का टेल्स में आप लोगों ने चेंज किया था, से टू का टेल में किया था, सेड टू का टोल्ड में किया था। जी हाँ, सिर्फ यही कॉमन परिवर्तन देखने के लिए मिले थे, वो भी रिपोर्टिंग वर्ब में। अब हम लोग बात करेंगे रिपोर्टिंग जो आज के रोल नंबर टू की है, उसमें आप लोगों को क्या सीखना है। <clears throat> यदि रिपोर्टिंग वर्ब भूतकाल अथवा पास्ट टेंस में हो, समझ में आ गया। पहले क्या था, फर्स्ट रूल में प्रेजेंट या फ्यूचर में होता था रिपोर्टिंग वर्ब, तो रिपोर्टेड स्पीच में कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता। आज प्रेजेंट फ्यूचर के बाद बचता है क्या है, पास्ट बचता है। जी हाँ, पास्ट में अगर हमारा रिपोर्टिंग वर्ब है तथा रिपोर्टेड स्पीच की क्रिया, ध्यान रखना बच्चों, यहाँ पर आप लोगों को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ समझनी क्या है, रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है और रिपोर्टेड स्पीच प्रेजेंट या फ्यूचर में हो, इसका ध्यान रखना है आप लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी। जी हाँ, क्या ध्यान रखना है, रिपोर्टिंग वर्ब जो स्टार्टिंग में होती है, इन्वर्टेड कॉमा के बाहर होती है, सबसे पहले लिखी होती है, ठीक, समझ में आ गया। वो अगर पास्ट में हो और रिपोर्टेड स्पीच जो कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखी जाती है वो किस टेंस में हो, प्रेजेंट में हो या फ्यूचर में हो। अच्छा, कुछ बच्चों ने कहा था सर कैसे पहचानेंगे कि प्रेजेंट में है कोई वाक्य कि फ्यूचर में है कि पास्ट में है, तो उनको बता दूं, सपोज करिए इससे पहले वाले रूल में अगर आप लोगों ने देखा होगा तो प्रेजेंट की पहचान सिंपली आप लोग जानते ही होंगे। प्रेजेंट इंडेफिनिट की मैं पहचान बता देता हूं, हमेशा ध्यान रखिएगा सब्जेक्ट के बाद first form of the verb होती है, अगर इन केस सिंगुलर है सब्जेक्ट तो वर्ब में एस या ई एस ऐड हो जाता है। जी हाँ, सिंगुलर फॉर्म है वर्ब की तो आप लोग समझ जाएं कि वो प्रेजेंट इंडेफिनिट का है। Is M R लगा है तब आप समझ जाइए प्रेजेंट का है। हैज़ और हैव लगा है तो आप समझ जाइए प्रेजेंट का है। हैज़ बीन और have been लगा है तब भी सेंटेंस हमारा किसमें होगा, प्रेजेंट में होगा। तो प्रेजेंट की आप लोगों को पहचान क्लियर हो गई। अब पास्ट की पहचान क्लियर मैं करा देता हूं। अगर सब्जेक्ट के बाद second form of the verb आती है या second form of the verb आप लोगों को सेंटेंस में दिख रही है तो आप लोग समझ जाएं पास्ट इंडेफिनिट में ये रूल है। ठीक है, क्लियर हो गया। उसी तरह से वॉज वर लगा है तब भी प्रेजेंट में सेंटेंस होगा, हैड लगा है तब भी वो सेंटेंस पास्ट में होगा, और हैड बीन लगा है तब भी वो सेंटेंस पास्ट में होगा। जी हाँ, क्लियर हो गया। अब बात करते हैं फ्यूचर की पहचानने की। तो फ्यूचर में सिंपली आप लोग विल और शैल के माध्यम से ही पता कर सकते हैं कि वो सेंटेंस आपका फ्यूचर में है कि नहीं है। अब आप लोग समझ गए, यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो तो रिपोर्टेड स्पीच की क्रिया जो कि प्रेजेंट या फ्यूचर में होगी तभी आपको चेंज करना है अकॉर्डिंग टू the list. यहाँ पर कुछ परिवर्तन आप लोगों को दिखाए जा रहे हैं, किस प्रकार से रिपोर्टेड स्पीच की क्रिया चेंज होती है, किस प्रकार से रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब को आप लोगों को चेंज करना है, चलिए देख लेते हैं। <clears throat> तो पहला दिया हुआ है अगर रिपोर्टेड स्पीच, ध्यान रखें ये चेंजेस तब आएंगे जब रिपोर्टिंग वर्ब किस में हो, किस टेंस में हो, पास्ट में हो, क्योंकि प्रेजेंट और फ्यूचर होने में कोई भी परिवर्तन रिपोर्टेड स्पीच में नहीं आता। अब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में आ गई है और रिपोर्टेड स्पीच, ध्यान रखना स्टूडेंट, रिपोर्टेड स्पीच जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर होती है वो किस में है, प्रेजेंट में है। अब प्रेजेंट के किस में है समझ लेते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट को आपको चेंज कर देना है पास्ट इंडेफिनिट में, इसका मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी है उसको चेंज कर देना है सेकंड फॉर्म के साथ। ठीक है, डू लगा है, do not लगा है तो did not में कन्वर्ट कर देना। क्लियर हो गया। प्रेजेंट कंटिन्यूअस जिसमें वॉज और वर आता है, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा रॉन्ग मिस्टेक हो गया है, वॉज वर नहीं is M R आता है, यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक है, थोड़ा सा आप लोगों को समझना होगा। चलिए गलत क्या हो गया यहाँ पर, थोड़ा सा गलत हो गया ये चीज़, इसको थोड़ा सा मैं सही करा देता हूँ। यहाँ पर क्या होगा बच्चों, क्या होगा, इज होगा, एम होगा और क्या होगा, आर होगा। जी हाँ, is M R अगर है प्रेजेंट कंटिन्यूअस में तो इसको आपको क्या करना है, चेंज कर देना है। किस में चेंज करना है, वॉज और वर में चेंज कर देना है। तो present continuous change into past continuous, clear हो गया। उसके बाद प्रेजेंट परफेक्ट जो कि हैज और हैव लगा हुआ मिलेगा आपको, चेंज कर देना है उसको पास्ट परफेक्ट में। जी हाँ, पास्ट परफेक्ट के लिए हेल्पिंग वर्ब आप लोग कौन सा यूज करते हैं, हैड यूज करते हैं। तो हैज और हैव हटा के क्या कर देना है, हैड लगा देना है। नेक्स्ट है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस जो कि हैज बीन और हैड, सॉरी यहाँ पर हैड बीन नहीं होगा, तो जो कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस में हैज़ बीन होता है, उसको आपको चेंज कर देना हैड बीन में। जी हाँ, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस चेंज हो जाएगा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में, और हैज़ बीन के स्थान पर आपको क्या लगा देना है, हैड बीन लगा देना है। ये सिंपली आप लोग समझ गए किसमें, जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में थी और रिपोर्टेड स्पीच किसमें थी, प्रेजेंट में थी। तो present indefinite change into past indefinite, present continuous change into past continuous, present perfect change into past perfect और present perfect continuous change into past perfect continuous. Clear समझ में आ गया। चलिए अब बात करते हैं, अगर रिपोर्टेड स्पीच हमारी फ्यूचर में है तब क्या करना है। जी हाँ, उसके लिए भी देख लेते हैं। अगर हमारी रिपोर्टेड स्पीच फ्यूचर में है तो उसमें जाहिर सी बात है विल लगा होगा, शैल लगा होगा, तो विल को वुड में और शैल को शुड में चेंज कर देना होता है। जी हाँ, वुड को इस, जी हाँ, विल को किसमें चेंज कर देना, वुड में चेंज कर देना, ये आप लोग समझ गए अच्छे से। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स इसके दिए गए हैं, इन एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझ लेते हैं। क्या समझते हैं, क्या लिखा है, डायरेक्ट पढ़ते हैं सबसे पहले। तो संजय सेड, तो संजय क्या है, सब्जेक्ट है, और सब्जेक्ट के ठीक बाद पास्ट जो इनडेफिनिट होता है, जिसमें कहा गया सब्जेक्ट के बाद आप लोगों को second form of the verb दिखाई देगी। तो से की सेकंड फॉर्म सेड होती है, तो सब्जेक्ट के तुरंत बाद यहाँ पर second form of the verb मिल गई। इसका मतलब ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है ये हमारी किसमें है, पास्ट में है। क्लियर हो गया। सबसे पहली चीज हमको क्या पहचानना है कि रिपोर्टिंग जो वर्ब है वो है किस चीज में। क्लियर। अब इसका मतलब ये होगा कि हमको रिपोर्टेड स्पीच में परिवर्तन करना है। अब कैसे करना है पहले पता कर लेते हैं कि रिपोर्टेड स्पीच किस टेंस में दी गई है। चलिए देखते हैं। राहुल सब्जेक्ट है, उसके ठीक बाद राइट्स लिखा है, एस या ई एस लगा है वर्ब में, तो ये कौन सा टेंस है? जी हाँ, ये प्रेजेंट का इनडेफिनिट टेंस होता है, जिसमें आप लोगों ने अफर्मेटिव सेंटेंस की रूल पढ़े थे, जिसमें सब्जेक्ट के ठीक बाद वर्ब की जो पहचान होती है वो फर्स्ट फॉर्म से होती है या फिर क्रिया के लास्ट में एस या ई एस लगा हुआ मिलता है। तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है और आप लोगों को बताया गया था present indefinite change into past indefinite. तो राइट की सेकंड फॉर्म क्या होती है, राइट रोट रिटर्न। तो राइट को चेंज कर देना सिर्फ रोट लगा के। समझ में आ गया बच्चों। अब यहाँ पर सिंपली फॉर्म में लिखा हुआ है, क्या लिखा है, Sanjay said that Rahul wrote a letter. जी हाँ, सिंपली बन गया। अब चलिए बात करते हैं सेकंड सेंटेंस की। क्या कहा गया है, Ram said comma inverted comma Meena is going to Lucknow, और फुल स्टॉप के बाद इन्वर्टेड कॉमा क्लोज कर दिया गया है। चलिए देखते हैं क्या सेंटेंस किस फॉर्म में दे दिया गया है। राम के बाद सेकंड लगा है, second form of the verb लगा हुआ है, इसका मतलब रिपोर्टिंग वर्ब हमारी किसमें है, पास्ट टेंस में है। अब इसका परिवर्तन आगे हमको रिपोर्टेड स्पीच में करना है, तो रिपोर्टेड स्पीच है किस टेंस में, इसको देख लेते हैं।
मीना के बाद लगा है is M R वाला हेल्पिंग वर्ब, तो ये किसमें आता है आप लोगों ने पता किया होगा, आप लोगों को जानकारी होगी। Is M R ये तीनों आते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। तो अभी आप लोगों ने सीखा भी था कि present continuous change into past continuous. जी हाँ, प्रेजेंट कंटिन्यूअस को आपको सिंपली किसमें ले जाना है, पास्ट कंटिन्यूअस में। Is M R को कन्वर्ट कर देना है वॉज और वर में। तो यहाँ पर मीना क्या है, सिंगुलर है, इसलिए क्या लगाएंगे, वॉज लगाएंगे। <clears throat> चलिए बनाइए, Ram said that Meena is हटा के वॉज कर देना है। सिंपल समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं डायरेक्ट को। Lakshmi said to me comma inverted comma Mahesh has done the work. चलिए इसमें क्या होगा, आप लोगों ने देख ही लिया होगा। लक्ष्मी के ठीक बाद second form of the verb आया है, मतलब कि पास्ट टेंस आ चुका है, पास्ट का इंडेफिनिट टेंस दिया गया है। अब यहाँ पर अच्छी बात आप लोगों को ये मिल गई कि सेड के बाद एक ऑब्जेक्ट भी है, सेड टू भी है, इसका मतलब said to convert into told. समझ में आ गया, घबराने की आवश्यकता नहीं है, हर एक पॉइंट को मैं समझाता चल रहा हूँ, इसलिए अच्छे से समझते भी चलें। तो लक्ष्मी सेड टू मी, तो इसको चेंज करेंगे लक्ष्मी टोल्ड मी और कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटा के दैट लगा दिया। आगे क्या लिखा है, Mahesh has done the work. और हैज़ और हैव किस में आता है, आप लोगों को पता ही होगा कि पास्ट जब आप लोग पढ़ोगे कन्वर्ट करोगे तो हैज़ का किस में कन्वर्ट होगा, हैड में। और हैज़ और हैव, जी हाँ, और आप लोग जानते ही हैं हैज़ और हैव ये जो पहचान होती है, ये जो हेल्पिंग वर्ब होती है, ये प्रेजेंट परफेक्ट की होती है। तो आप लोग जान गए कि प्रेजेंट परफेक्ट को चेंज कर देना है पास्ट परफेक्ट में। तो पास्ट परफेक्ट में आप लोगों को हैज़ और हैव को हटा के क्या लगा देना है, हैड लगा देना है। सिंपली चीज़ समझाई गई है। तो यहाँ पर लक्ष्मी सेड टू मी का आप लोग समझ गए होंगे, लक्ष्मी टोल्ड मी that. अब यहाँ पर महेश हैज़ की जगह सिंपली हैज़ हटा के हैड लगा देना है, तो ये पूरा कन्वर्ट हो गया। अब हम लोग बात करते हैं अगले नेक्स्ट सेंटेंस की, डायरेक्ट की, जिसमें आप लोगों के सामने क्या कहा गया, रमन सेड टू मोहन। जी हाँ, इसमें भी ऑब्जेक्ट दे दिया गया है, तो सेड टू चेंज हो जाएगा टोल्ड में। आगे क्या है, Angad has been playing for two hours. तो ये कौन सा टेंस है जिसमें हैज़ और बीन और have been आता है? तो आपको ज्ञात होगा कि हैज़ बीन और have been ये दोनों हेल्पिंग वर्ब होती है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस की। तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस को आप लोगों को सिंपली चेंज कर देना है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। हैज़ बीन के स्थान पर आप लोगों को हैड बीन प्रयोग करना है। सिंपली समझ में आ गया। चलिए देखते हैं क्या लगेगा इसमें।
यहाँ पर Indirect में देखते हैं, सेड टू का टोल्ड में, Mohan that Amjad had been playing for two hours. Simply है, कोई कंफ्यूजन नहीं इसमें। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग, नेक्स्ट क्या है, डायरेक्ट देखते हैं। Vijay said comma inverted comma Satish will not go there, Satish will not go there. तो विल आ गया, इसका मतलब पहला वाला जो रिपोर्टिंग वर्ब है ये तो पास्ट में है और ये जो रिपोर्टेड स्पीच है ये फ्यूचर में है। तो फ्यूचर में तो सिंपली चेंज करना था, विल को चेंज कर देना है वुड में। तो देख लीजिए विल का चेंज हो गया वुड में और बाकी सेंटेंस जैसे आप लोग परिवर्तित करते हैं बिल्कुल उसी तरह से परिवर्तित किया गया है। चलिए लास्ट सेंटेंस भी देख लेते हैं। लास्ट सेंटेंस में डायरेक्ट में पूछा गया इमरान सेड टू शाहिद, तो शाहिद से इमरान क्या कहा देखते हैं। सेड टू इसका मतलब ऑब्जेक्ट है, तो सेड टू का टोल्ड में चेंज हो जाएगा। Yusuf will be playing hockey, तो will be का मतलब will change into would. जी हाँ, विल को आप लोगों को चेंज कर देना है वुड में और आपका ये Indirect बन जाएगा। जी हाँ, सिंपली सिक्स सेंटेंसेस जो आप लोगों को समझाए गए हैं, इन्हीं सेंटेंस के नियम को देखते हुए आप लोगों को क्या करना है, कन्वर्ट कर देना है एक्सरसाइज जो आज के इस वीडियो में आप लोगों को समझाई जा रही हैं, दी जा रही हैं, और उसका सोल्यूशन आप लोगों को व्हाट्सएप कर देना, जिससे आप लोगों को पता चल सके कि आप लोग कितनी अच्छे से तैयारी कर रहे हैं। रूल नंबर वन के कुछ एक्सरसाइजेस कुछ स्टूडेंट्स ने अभी तक नहीं भेजे हैं, तो मैं उम्मीद करता हूं अगर भेजोगे तभी तो मैं रूल समझा पाऊंगा, कुछ गलतियां होंगी आपकी बता पाऊंगा। इसलिए कृपया करके वीडियो जब देखा करें तो उससे रिलेटेड जो भी एक्सरसाइज दी जाए उसको आप लोग घर पे करिए और उससे संबंधित जो भी समस्याएं आप लोगों के सामने आती हैं, कोई कन्फ्यूज़न होता है तो आप लोग करने के बाद ही समझ पाओगे और मुझसे पूछ पाओगे। चलिए आज की जो एक्सरसाइज है उसको भी समझ लेते हैं, कौन सी एक्सरसाइज दी गई है। Change the following sentences into indirect speeches में, ठीक है। Indirect में आप लोगों को चेंज करना, कुछ डायरेक्ट फॉर्म नरेशन दे गए हैं यहाँ पे। एक्सरसाइज टू है, इसका मतलब पहली एक्सरसाइज रूल नंबर वन से थी, second exercise rule number two से है। चलिए कौन कौन से एक्सरसाइजेस, कौन कौन से सेंटेंसेस यहाँ दिए गए हैं इसी को देख लेते हैं। पहला सेंटेंस क्या है, Ravi said comma inverted comma Meera teaches Sheela Hindi. तो यहाँ पर सिंपली समझ में आ गया, चलिए मैं बता देता हूँ। रवि सेड जो लिखा है वो क्या है, सब्जेक्ट के तुरंत बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म आई है, इसलिए रिपोर्टिंग वर्ब हमारा पास्ट में है। क्लियर हो गया। अगर पास्ट में है तो रिपोर्टेड स्पीच में परिवर्तन जरूर आएगा। अब ये परिवर्तन अकॉर्डिंग टू द लिस्ट जो आप लोगों ने पढ़ी थी, क्या पढ़ी थी, यहाँ पर लिखा है मीरा टीचर्स, मतलब मीरा के तुरंत बाद, सब्जेक्ट के तुरंत बाद एस या ई एस वर्ब में लगा हुआ मिल गया, इसलिए सेंटेंस हमारा ये जो रिपोर्टिंग स्पीच वाला है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट का है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट चेंज इनटू किस में हो जाएगा, पास्ट इंडेफिनिट में। तो टीच की सेकेंड फॉर्म टॉट होती है, आप लोगों को पता ही होगा, टीच को ही चेंज करना है सिर्फ टॉट में, और बाकी सेंटेंस जैसे चेंज करते हैं वैसे चेंज कर देना है।
सेकंड क्या लिखा है, Meera said to Shyam, subject के बाद सेकंड फॉर्म है और उसके बाद ऑब्जेक्ट भी है, इसलिए सेड टू को चेंज कर देना है टोल्ड में। आगे क्या दे दिया गया है, Madhu does not work hard. अब ये डज not क्या है, आप लोगों ने पता ही किया होगा कि नेगेटिव सेंटेंसेस के किस वाले नेगेटिव में, प्रेजेंट इंडेफिनिट के नेगेटिव सेंटेंस में डू और डज हेल्पिंग वर्ब आती है, ये आप लोगों को पहले से पता था। तो do not, does not ये प्रेजेंट इंडेफिनिट के ही हेल्पिंग वर्ब है, तो आप लोग समझ गए होंगे present indefinite change into past indefinite. तो डू और डज not लगा है तो उसको चेंज कर देना है did not में। समझ में आ गया, सिंपली वे में समझाया गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वाला थर्ड में, नवीन सेड टू हरीश, फिर से यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, सेड टू का टोल्ड कर देना है, इज एम आर लगा है, वॉज वर में कन्वर्ट कर देना है। फोर्थ में Bora had said to Pushpa, तो सेड टू बोरा हैड लगा है, इसलिए ये पास्ट परफेक्ट का है, बिल्कुल चेंज होगा आगे। तो पास्ट परफेक्ट में हमारे क्या है, रिपोर्टिंग वर्ब है, पास्ट में रिपोर्टिंग वर्ब है, तो रिपोर्टेड स्पीच में परिवर्तन होता है। तो सेड टू टोल्ड कर दीजिएगा, बाकी जैसे चेंज करने के लिए कहा गया वैसे ही चेंज करना है। हैज़ बीन और हैव बीन, सॉरी हैज़ और हैव चेंज इनटू हैड, तो सिंपली है क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट को चेंज करना है पास्ट परफेक्ट में। क्लियर हो गया। फिफ्थ वाले में क्या कहा गया, महेश, एच भूल गया हूं मैं थोड़ा सा, Mahesh was saying to Shyam, तो ऑब्जेक्ट है saying to change into telling, ठीक है। बाकी समझ में आ गया, इन्वर्टेड कॉमा जैसे चेंज करते थे वैसे ही चेंज करना है। सम बॉय हैव लगा हुआ है, हैव का हैड हो जाएगा। ये क्या है आप लोग जानते ही हैं, प्रेजेंट परफेक्ट में थर्ड फॉर्म लगती है, इसलिए यहाँ पर हैज़, सॉरी हैव के बाद बीटन लगा हुआ है। इसी तरह से हैड चेंज कर देना है आपको, हैव हटा के हैड कर देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सिक्स वाले पॉइंट में देख लेते हैं सेंटेंस में क्या कहा गया है। कमल सेड टू जमाल, तो कमल कहता है जमाल से, क्या कहता है, सॉरी कमल, कमल ने कहा जमाल से, सेड टू लगा है क्योंकि ये पास्ट में है इसलिए ध्यान से थोड़ा समझना है। कमाल सेड टू जमाल, ठीक है, अब कमल नहीं जे कमाल ही रख लेते हैं। Kamal said to Jamal, comma inverted comma, Praveen has been playing cricket for two hours. दो घंटे से क्या कर रहा है, क्रिकेट खेल रहा है। अब हैज़ बीन लगा हुआ है, अब हैज़ बीन को चेंज कर देना है हैड बीन में, सिंपली हैज़ को चेंज करना है हैड में। Next Amit said to Anil, object लगा है, सेड टू को चेंज करना है टोल्ड में। Jitendra will go to Mumbai, will को चेंज कर देना है वुड में। जी हाँ, फ्यूचर का विल है उसको चेंज करना है वुड में। एट वाले में देखते हैं, Shyam said to his brother, object है इसलिए सेड टू को चेंज कर देना है टोल्ड में, तो यहाँ पर टोल्ड लगा के आगे बढ़ते हैं, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटा के दैट लगाना है। Some boys Will be, तो will change into would. जी हाँ, करते चलें बिल्कुल इसी तरह से। बाकी कुछ सेंटेंसेस जो दिए गए हैं उनको भी देख लेते हैं। नाइन्थ वाले में सिंपली पूछा क्या गया है, देखते हैं। Dinesh said to Pradeep, second form of the verb है दिनेश के बाद, इसलिए पास्ट है, तो रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है, तो रिपोर्टेड स्पीच फ्यूचर में है, तो विल का वुड में चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट है टेंथ वाला, the policeman said to object है, टोल्ड में करिएगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाइएगा, दैट बढ़ाइएगा, the thieves will, will लगा है इसका मतलब फ्यूचर में है, विल का चेंज हो जाएगा वुड में। नेक्स्ट क्या है इलेवेंथ वाला, he said to me, यहाँ पर भी ऑब्जेक्ट है, said to change, change into told में होगा। रानी विल मतलब फ्यूचर है, विल हटा के वुड लगाइए। Next question number twelve, Sheila will not bath, ये जो लिखा है सेंटेंस ये इन्वर्टेड कॉमा में लिखा हुआ है, इसलिए पहले ही शुरुआत में ही रिपोर्टेड स्पीच दे दी गई है, इसलिए कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। आगे देखते हैं हमारा जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो क्या पास्ट में है, he said. जी हाँ, ही के बाद सेड लगा है, second form of the verb लगा है, इसलिए हमारा रिपोर्टिंग वर्ब किसमें है, पास्ट में है। अब reported speech Sheila will change जरूर होगा, क्योंकि पास्ट में पहले हमको क्या करना है, रिपोर्टिंग वर्ब को अच्छे से समझ लेना है। रिपोर्टिंग वर्ब अगर हमारा पास्ट में होगा तभी रिपोर्टेड स्पीच में परिवर्तन देखने के लिए मिलेगा, अन्यथा चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब अगर प्रेजेंट या फ्यूचर में होगा तो रूल नंबर वन के अनुसार आगे वाले जो रिपोर्टिंग स्पीच है उसमें परिवर्तन बिल्कुल भी आप लोगों को नहीं करना है। कई बच्चे कन्वर्ट कर देते हैं, कंफ्यूजन के मारे कर देते हैं, इसलिए प्रैक्टिस अच्छे से करें जिसमें आप लोग पता कर सकें। सबसे पहला नियम आपको समझना है कि कहीं रूल नंबर वन तो फॉलो नहीं हो रहा, तभी जाके रूल नंबर टू दिमाग में लाएं, तभी चेंज करने की कोशिश करें। अगर हमारा रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है और रिपोर्टेड स्पीच प्रेजेंट या फ्यूचर में है, ध्यान रखना अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होगी और रिपोर्टेड स्पीच भी पास्ट में होगी तो उसके लिए आप लोगों को अगला नियम बताया जाएगा, इसलिए चेंज करने की अभी कोई आवश्यकता नहीं है। पहले अच्छे से समझ ले रूल नंबर वन, फिर अच्छे से समझ ले रूल नंबर टू। तो आगे क्या सेंटेंस है पहले ये समझ लेते हैं। क्या लिखा हुआ, he said to me, object दिया गया है, टोल्ड कर देना है। रानी विल मतलब फ्यूचर में, विल का वुड में, आगे आप लोग बना लेंगे, सक्षम है बनाने में। उसके बाद शीला वाला चाहिए हो चुका है। नेक्स्ट क्या है देख लेते हैं, Vijay has not taken the food. ध्यान समझिएगा, यहाँ पर जो कहा गया है, ये जो सेंटेंस लिखा है ये इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखा हुआ है, इसलिए समझ लें जो सेंटेंस इन्वर्टेड कॉमा के अंदर होता है वो रिपोर्टिंग सॉरी वो रिपोर्टेड स्पीच होता है, इसलिए कंफ्यूज बिल्कुल मत हो। आपको क्या करना है, सबसे पहले रिपोर्टिंग वर्ब देखना है जो कि इन्वर्टेड कॉमा के बाहर होता है, तो यहाँ पर देखना है his mother said. जी हाँ, his mother said second form of the verb लगा, इसका मतलब रिपोर्टिंग वर्ब हमारा पास्ट में है, इसका मतलब आप इसमें परिवर्तन देखने के लिए मिलेगा। हैज़ को चेंज कर देना है हैड में। जी हाँ, present definite sorry present perfect change into past perfect. Next है सेकंड लास्ट है, देख लेते हैं क्या लिखा है।
Kamla will not help Meera, ठीक है, ये इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखा गया है, ये रिपोर्टेड स्पीच है। यहाँ पर गीता सेड लिखा है, तो गीता के बाद second form of the verb, इसका मतलब हमारा रिपोर्टिंग वर्ब जो दिया गया है वो किसमें है? जी हाँ, पास्ट में है। अब पास्ट में है इसलिए यहाँ पर परिवर्तन देखने के लिए जरूर मिलेगा। अब क्या है, रिपोर्टिंग स्पीच जो है वो किस चीज़ में है? वो है फ्यूचर में, तो फ्यूचर का will change into would. जी हाँ, समझ में आ गया। आखिरी भी देख लेते हैं, आखिरी क्या कहा गया इसको भी थोड़ा समझ लेते हैं। लास्ट में आप लोगों के सामने रखा हुआ है प्रश्न, क्या लिखा है? Alka has written a letter, जो कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है, सेड मिस्टर गुप्ता। तो मिस्टर गुप्ता सेड, समझ में आ गया। तो mister Gupta said second form of the verb है, इसलिए पास्ट में है, पास्ट में है तो आगे परिवर्तन होगा, हैज़ को चेंज कर देना हैड में। जी हाँ, simply 15 sentences rule number 2 के अकॉर्डिंग आप लोगों से पूछे गए हैं, इसमें कोई भी गलती नहीं है। सारे जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो आप लोगों के प्रेजेंट में है, सॉरी वो आप लोगों की पास्ट में ही दी गई है, इसलिए रिपोर्टेड स्पीच में अकॉर्डिंग टू the list आप लोगों को परिवर्तन करना है, समझाया जा चुका है। कहीं कोई कन्फ्यूजन है तो आप लोग मुझसे पूछते चलें, कमेंट करते चलें। कहीं कोई डाउट है आप लोग व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, अपने सॉल्यूशन पेपर को सॉल्व करके आप लोग इसी नंबर पे जरूर भेजें, nine one two double zero two double five double five. पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, अगर चैनल आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगे इसी तरह की Grammar पोर्शन से भी रिलेटेड कई तरह के वीडियोज़ बनाए जाएंगे, जिसको आप लोग अच्छे से देखें, समझें और जानें। और कोई भी डाउट है तो जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछें और व्हाट्सएप पर भी आप लोग अपने डाउट्स भेज सकते हैं। धन्यवाद।